भारत की राष्ट्रपति का शिमला में निवास है The Retreat Mashobra में, और अब ये आम लोगों के लिए भी खुल चुका है। आम लोग भी इस भवन के यहाँ पर दीदार कर सकते हैं, यहाँ की जो वादियाँ हैं उसको निहार सकते हैं। हम इस वक्त The Retreat जो भवन है, राष्ट्रपति निवास है, उसके ठीक बाहर खड़े हैं और आप देख सकते हैं कि यह एक सौ तिहत्तर साल पुरानी बिल्डिंग है, भवन है और इसका आर्किटेक्चर भी आप देख सकते हैं। और हालांकि तब जब यहाँ पर ब्रिटिश काल था उस वक्त ये बिल्डिंग बनी है और यहाँ रिट्रीट के बाहर आप देख सकते हैं कि किस तरह से लोग भी यहाँ पर पहुँच रहे हैं और यहाँ के दीदार कर रहे हैं। और पूरे इस भवन के भी हम जो ये राष्ट्रपति निवास है इसका भी आपको भ्रमण करवाएंगे कि किस तरह का ये भवन है, इसका आर्किटेक्चर क्या है, इसका इतिहास क्या है, इसमें कौन सी खास बातें हैं। इसके लिए ही हमारे पास राष्ट्रपति निवास की जो गाइड हैं सुषमा हमारे साथ मौजूद है। सुषमा जी, पहले सवाल तो यही कि थोड़ा सा इस राष्ट्रपति निवास के बारे में आप बताएं, ये क्या है और यहाँ पर कौन सी विशेष चीज़ें हैं जो यहाँ पर पर्यटक भी आ रहे हैं वो देखना चाह रहे हैं।
ठीक है, टोटल जो है चार राष्ट्रपति के घर हैं पूरे भारत में। एक दिल्ली राष्ट्रपति भवन है, वो मेन रेजिडेंस है। उसके अलावा जो अभी आप खड़े हैं राष्ट्रपति निवास mashobra जिसे कहते हैं, तो ये जो है वो समर रिट्रीट है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का। इसके अलावा हैदराबाद में है एक जिसे राष्ट्रपति निलायम कहते हैं, वो विंटर रिट्रीट है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का। इसके अलावा देहरादून में है उसे राष्ट्रपति आशियाना कहते हैं। अगर इस बिल्डिंग की बात करें तो एक सौ तिहत्तर साल पुरानी ये धरोहर है। 1850 में ये बनकर तैयार हुई। इनिशियली ये प्रॉपर्टी थी राजा ऑफ कोटी थी, कोटी की ये एरिया जो था वो कोटी रियासत के में पड़ता था। तो अठारह सौ इक्यावन में जब शिमला म्युनिसिपल कॉरपोरेशन बना तो उनके कमिश्नर थे एक विलियम हे। 1860 में राजा ने इसे लीज़ पे दिया म्युनिसिपल कमिश्नर को, विलियम हे जिनका नाम था। अठारह सौ पचानवे में जो अर्ल नाइन्थ अर्ल एल्गिन थे, वायसराय थे इंडिया के मिस्टर लॉर्ड एल्गिन, उन्होंने इसे परमानेंटली टेक ओवर कर लिया राजा से और तब से ये वायसराय रिट्रीट बना। ब्रिटिशर्स रूल किया करते थे वाइस रीगल लॉ से, जिसे अब Indian Institute of Advance Study कहते हैं कहते हैं। वीकेंड मनाने जो है वायसराय यहाँ आया करते थे। ये प्लेस फेमस था वॉल रूम पार्टीज़ और डिनर के लिए। लास्ट जो वायसराय इस रिट्रीट में रहने आए वो थे लॉर्ड माउंटबेटन। अपनी वाइफ के साथ, एडविना माउंटबेटन के साथ उन्होंने अपनी भारत की जो जर्नी थी उनकी 16 महीनों की, उसके दो हफ्ते अंतिम जो थे वो यहीं बिताए थे। इंडिपेंडेंस होते ही प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र हो गया प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को। प्रेसिडेंट अपनी समर वेकेशंस के लिए यहाँ आते हैं साल में एक बार। पहले जो राष्ट्रपति इस रिट्रीट में आए वो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। करंटली जो सिटिंग प्रेसिडेंट है हमारी।
बिल्कुल सुषमा जी, हम अब अंदर भी भ्रमण करना चाहेंगे, थोड़ा सा जानकारी आपसे ये भी लेना चाहेंगे कि यहाँ पर सबसे पहले राष्ट्रपति कौन आए और कब से यहाँ राष्ट्रपति ने बैठना शुरू किया, इसको राष्ट्रपति निवास के तौर पर इस जगह को जो है मान्यता मिली?
राष्ट्रपति इंडिपेंडेंस के बाद जो है, जो रिट्रीट है वो वाइसराय की प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र हो गई प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को। तो प्रेसिडेंट अपनी समर वेकेशंस के लिए इस रिट्रीट में आते हैं साल में एक बार। मैडम जो है, जो सिटिंग प्रेसिडेंट हैं हमारी श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी, वो 18 अप्रैल को आई थी और उन्हीं के ही डिसीजन से पहली बार रिट्रीट को जनरल पब्लिक के लिए, विजिटर्स के लिए 20 अप्रैल के लिए को है जो है जनरल पब्लिक के लिए खोला गया।
जी, अब बाकी जो ये है जहाँ पर इस वक्त हम मौजूद हैं, ये क्या ये ये जगह है और इसकी खासियत क्या है?
जहाँ देखिए आप अभी खड़े हैं, बिल्डिंग का मेन कॉरिडोर एरिया है। सामने आप वॉल पे देख रहे हैं वो दिल्ली राष्ट्रपति भवन का फ्रंट व्यू है। साथ वाला जो फोटो है वो आर्काइवल फोटो है इसी बिल्डिंग की 1850 की, जब ये पहली बार बनकर तैयार हुई उस वक्त ये सिंगल स्टोरी स्ट्रक्चर था, करंटली डबल स्टोरी स्ट्रक्चर है विद एटिक एरिया। सामने आप फोटोग्राफ देख रहे हैं हमारे पहले प्रेसिडेंट की, जब वो इस रिट्रीट में आए थे, तो आप देख सकते हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की जो है वो फोटोग्राफ इस वॉल पे जो है डिस्प्लेड है।
राष्ट्रपति निवास के बाहर ऐसी कौन सी खासियत है, कौन सी ऐसी खास चीज़ें हैं जो यहाँ आने वालों का आकर्षण का केंद्र बनती है? एक तो सनडाइल है, यानी ये सूरज के ज़रिए घड़ी एक ऐसी है जो समय बताती है, और दूसरा एक दो यहाँ पर पेड़ हैं जो रंग बदलते हैं। क्या इनकी खासियत है? इसी विषय पर बातचीत के लिए Khabrain Abhi Tak के साथ मौजूद हैं यहाँ राष्ट्रपति निवास की गाइड सुषमा, इनसे ही जानेंगे। सुषमा जी, जो ये दो चीज़ें खास यहाँ चीज़ें हैं, ये क्या इनकी खासियत बताएं हमारे दर्शकों को, और इसके साथ साथ बाकी भी यहाँ क्या ऐसी चीज़ें हैं जो पर्यटकों के आकर्षण का केंद्र भी है, और तभी शायद अंग्रेज़ों ने उस वक्त इसको, इस जगह को चुना होगा, बनाया होगा, इस बिल्डिंग को बनाया होगा।
तो सामने जो देखिए आप दो पेड़ देख रहे हैं, अलग से कलर के दिख रहे हैं, पर्पल से कलर के। इनकी अपनी खासियत ये है कि इनकी पत्तियों का शेड जो है 2-3 महीने में बदल जाता है। एक इसमें जो है शेड आता है लाइट ऑरेंज का, एक आता है येलो का और एक आता है ग्रीन का। तो इस एरिया में बहुत ही रेयर हैं ये पेड़, इंडिया के नहीं हैं ये, ब्रिटिशर्स ही लेके आए थे इनको। इनकी खासियत ये है कि 200 से 300 साल का तो इनका लाइफ स्पैन है। उसके अलावा यूरोपियन कंट्री जो टेम्परेट क्लाइमेट है, ठंडा क्लाइमेट जहाँ पे है, वहाँ पे ये पेड़ ज़्यादा पाए जाते हैं, जैसे स्विट्ज़रलैंड वगैरह एरिया है। खासियत इसकी यही है कि ये अपनी पत्तियों का शेड जो है वो बदलता है। इसके अलावा यहाँ आकर्षण का केंद्र है, कुछ नेचर ट्रेल्स भी हैं, ऑर्चिड एरिया में भी हैं जहाँ एप्पल है, पलम है, खुमानी लगा है। एक हेलीपैड वाला ट्रेल भी है जहाँ पे जब मैडम राष्ट्रपति आती हैं उनका जो विमान है वो वहाँ पे उतरता है। तो एक वो भी बहुत खूबसूरत सा नेचर ट्रेल है, पर्यटक वहाँ आएँ तो वहाँ जा सकते हैं, बिल्कुल वहाँ से 360 डिग्री व्यू दिखता है आपको। यहाँ से ट्रांस हिमालयन रेंजेस भी देखने को मिलती हैं। अंग्रेजों को शायद इसलिए ये जगह पसंद आई क्योंकि यहाँ का क्लाइमेट जो है पूरा लंदन की तरह है।
बिल्कुल। अब ये चाहेंगे कि एक बार, क्योंकि धूप इस वक्त है, तो जो ये यहाँ पर ये टाइम बताने वाली है, क्या चीज़ है और कैसे टाइम का चलता?
ये सूरज के साथ सूरज के रोशनी के साथ चलने वाली एक घड़ी है, आप कह सकते हैं। जैसे ही सूरज की रोशनी इस नॉब पे पड़ती है, इसकी परछाई इस डायल पे बनती है। जिस तरह की आपकी वॉल क्लॉक्स हैं, रिस्ट वॉच हैं, उसी तरह की घड़ी है ये। तो अभी आप देख सकते हैं कि सूरज की रोशनी जैसे इस पे पड़ रही है, इसकी परछाई इस डायल पे पूरे बारह बजे पे पड़ रही है। तो इस वक्त आपकी घड़ियों में टाइम जो है वो बारह बज गए हैं। ब्रिटिशर्स इसका इस्तेमाल किया करते थे और उसी वक्त की ये घड़ी इस यहाँ पे लगी है, फिफ्टी सिक्सटीज़ के आसपास की ये घड़ी यहाँ लगी है। तो ये अपने में एक धरोहर है, क्योंकि अब तो हम डिजिटल वॉच और एनालॉग वॉच का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उस वक्त टाइम देखने के लिए जो थे आम जनता भी इसी तरह का जो है कुछ सिस्टम का इस्तेमाल किया करती थी। इसलिए पुरानी धरोहर है, तो आप आएँ तो ज़रूर यहाँ देखें इसे।
बिल्कुल देखिए जो ये सन डायल है, जो इसका जो छाया है वो बिल्कुल 12 बजे पर पड़ रही है और हम आपको घड़ी में भी बताना चाहेंगे कि ठीक 12 बजे हुए हैं, यानी आप ये देख सकते हैं कि ठीक 12 बजे हैं और यहाँ पर भी ये 12 बजे ही दिखा रहा है। तो ऐसे में उस वक्त का ये आविष्कार था और इस तरह से भी, इस तरीके से भी समय का पता लगाया जाता था। तो सुषमा जी, थोड़ा सा और भी आपसे जानना चाहेंगे। अभी हम बात कर रहे थे जो ये ट्रीज़ है जो रंग बदलती है, कब कब ये रंग बदलती है, कुछ इसकी टाइमिंग है या कभी भी जो है इसमें या मौसमी कोई ऐसा परिवर्तन हो तब उस वजह से ऐसा होता है?
जिस तरह मौसम में जो है वो परिवर्तन रहता है, उसी तरह से ही इसके पत्तियों का कलर जो है वो चेंज होता है। जैसे सूरज की रोशनी में या टाइम में, दिन के टाइम में जैसे इंटरवल बढ़ता है सूरज का, उस तरह से ही जो है इसकी पत्तियों का चेंज होता है कलर जो है। इसलिए दो तीन महीने के बाद ये बदलती हैं। ऐसा नहीं है कि बहुत जल्दी ये चेंज करती हैं। धूप के साथ ही इसका कनेक्शन है, सूरज की रोशनी से ही, उसी से ही जो है इसका जो फिनोमिना है उस तरह से काम करता है कि इसकी शेड बदलती है।
बाकी राष्ट्रपति निवास में जो अब आपने अभी हमें बताया, इनके अलावा यहाँ की और क्या खासियत है, क्या और की भी यहाँ पसंद करेंगे?
देखिए, इसके अलावा ये है कि जब पर्यटक आते हैं तो वो मैडम का जो है अपॉइंटमेंट एरिया देख पाते हैं, ब्रिटिश टाइम के अंदर जो लाइट के आर्टिफैक्ट्स हैं उनको देख पाते हैं, मैडम का ऑफिशियल डाइनिंग एरिया है उसके भी दीदार कर पाते हैं, जो वैसे जो है आम जनता के लिए जो है मुमकिन नहीं है। तो मैडम के डिसीज़न से जो है ये बहुत सारे लोगों के लिए एक अच्छा जो है उनका निर्णय है कि बहुत सारे लोग इसका लुत्फ़ लुत्फ़ जो है उठा पा रहे हैं। उसके अलावा कि यहाँ के जो नेचर ट्रेल्स हैं, यहाँ का जो वातावरण है अपने में, और आप देख सकते हैं कि लॉन एरियाज़ हैं, यहाँ पे बहुत सारे तरह तरह के फूल भी लगे हैं, तो वो अपने में एक आकर्षण का केंद्र है जो है पर्यटकों के लिए।
बिल्कुल आकर्षण का केंद्र बने हुए हैं पर्यटकों के लिए। और इस वक्त हम लॉन में है राष्ट्रपति निवास के ठीक बाहर। तस्वीरें एक बार आपको फिर दिखाना चाहेंगे कि कैसा नज़ारा बनता है राष्ट्रपति निवास का। बहुत पुराना, एक सौ तिहत्तर साल पुरानी ये बिल्डिंग है और अब ये राष्ट्रपति निवास है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि किस तरह लोग भी, आप भीड़ भी देख सकते हैं। आपको हमने यहाँ पर दिखाया जो सन डायल है, किस तरह से सूरज की रोशनी के ज़रिए समय का पता लगाया जाता है। दूसरी तरफ आप देख सकते हैं ये पेड़, दो पेड़ जो समय समय पर रंग बदलते हैं, पर्पल कलर कलर इस वक्त है, ये भी आकर्षण का केंद्र यहाँ पर जो है वो बनते हैं। तो ऐसे में अब क्योंकि राष्ट्रपति, भारत की जो राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू, पिछली बार यहाँ पर शिमला आई थी, उस वक्त ये फैसला जो है उनकी तरफ से किया गया था कि जो यहाँ पर आम लोग हैं वो भी इस राष्ट्रपति निवास The Retreat में आ सकते हैं। पहले इस तरह की व्यवस्था नहीं थी, लेकिन अब इस तरह की व्यवस्था की गई है। हालांकि इसके लिए कुछ पेड भी करना पड़ेगा, चाहे वो देशी टूरिस्ट हैं चाहे विदेशी टूरिस्ट हैं, लेकिन लोग यहाँ पर बड़ी संख्या में आ रहे हैं और एक ऐतिहासिक धरोहर के यहाँ पर दीदार कर, कर रहे हैं। वीडियो जर्नलिस्ट अंकुर के साथ प्रदीप ठाकुर, mashobra, The Retreat.